मौसम विभाग ने एक बार फिर से पूरे प्रदेश भर के लिए पूर्वानुमान जारी किया। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर भारत में पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से इसका असर उत्तराखंड में भी देखने को मिल रहा, जिसके चलते एक, दो और तीन मार्च को प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में मौसम विभाग ने बारिश के साथ बर्फबारी का येलो अलर्ट जारी किया। मौसम विभाग के निदेशक विक्रम सिंह ने कहा कि प्रदेश के अधिकांश जिलों जैसे उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर जैसे इलाकों में बारिश के साथ अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फबारी होने के आसार हैं। वहीं मैदानी इलाकों में भी आने वाले एक से दो दिनों तक बारिश होने की संभावनाएँ हैं। ऐसे में मौसम विभाग ने उच्च हिमालय क्षेत्रों व 3000 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में भारी बर्फबारी होने से मार्ग अवरुद्ध होने की आशंका ज़ाहिर की, जिसके चलते आम जनता को बेहद सतर्कता बरतने की ज़रूरत है।
जो एक पश्चिम विक्षोभ आ रहा है उसकी वजह से ये तीन दिन जो अच्छी बारिश और बर्फबारी वो प्रदेश में देखने को मिलेगी। एक तारीख के लिए बात करें तो एक तारीख की शाम रात से जो है जो एक्टिविटी है, आप ये कह सकते हैं कि ज़्यादातर जगहों में प्रदेश में वो रहेंगी। विशेषकर जो हमारे हिल्स में या जो अंदर के डिस्ट्रिक्ट है, उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग और बागेश्वर तो इनमें जो है जहाँ ज़्यादातर जगहों में हल्की से मध्यम बारिश मिलेगी, उसके साथ साथ भारी बारिश या भारी जो बर्फबारी है वो भी इन अंदर के डिस्ट्रिक्ट्स में कहीं कहीं पर कल रात को भी जो है वो देखने को मिलेंगी। अन्य जगह बात करें कल तो जो थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी है या हेल की एक्टिविटी है वो भी लेट नाइट में या अर्ली मॉर्निंग में कल जो है कि रात, कल रात और परसों के अर्ली मॉर्निंग में वो देखने को मिलेंगी। जब आप दो तारीख को जाएँगे तो जो एक्टिविटी और भी बढ़ेगी। तो पूरे प्रदेश में मैं कहूँगा कि ज़्यादातर जगह में हल्की से मध्यम बारिश है, वो चलने वाली है, दिखने वाली है। और साथ में जो भारी बारिश या बर्फ़बारी है तो अंदर के जो डिस्ट्रिक्ट्स हमारे उन सब में भी रहेगी। और उसके साथ साथ जो और भी डिस्ट्रिक्ट है गढ़वाल के, उसमें विशेषकर देखें, चाहे वो देहरादून है, टेहरी है या इवन पौड़ी, हरिद्वार भी है, तो इनमें भी भारी बारिश की एका दुक्का जगहों में वो संभावना है। कुमाऊं रीजन में देखें तो अंदर के डिस्ट्रिक्ट में तो जैसे मैंने बोला वो है ही भारी बारिश और बर्फ़बारी की संभावना। इसके साथ साथ नैनीताल और यूएस नगर में भी लग रहा कि इसमें भी इक्का दुक्का जगहों में भारी बारिश वो मिलेगी। तो दो को जो पीक है एक्टिविटी का दो तारीख को रहने वाला है। और जहाँ तक बर्फ़बारी की बात है तो अगर हम एक तारीख की रात को बात करें या दो की सुबह तक में, तो आप ये देखेंगे कि जो तीन हज़ार मीटर या उससे ऊपर के क्षेत्र है उसमें बर्फ़बारी रहेगी। और जो पैंतीस सौ मीटर से अधिक ऊंचाई के जो क्षेत्र है अंदर के डिस्ट्रिक्ट्स के, तो उनमें जो भारी बर्फ़बारी जो है कहीं कहीं पर वो देखने को मिलेगी। दो तारीख को जब आएँगे तो जो बर्फ़बारी है, भारी बर्फ़बारी की अगर बात कर लें तो तीन हज़ार मीटर या उसके आसपास के जो क्षेत्र है तो वहाँ तक में वो जो अंदर के हमारे पांच डिस्ट्रिक्ट है तो उन्हीं में हमने ये रखा है कि जो भारी बर्फ़बारी है उनमें वो मिलने की संभावना है, तो वो तीन हज़ार मीटर या उसके आसपास तक के क्षेत्रों में मिल जाएगी। लेकिन जब आप अगले दिन जाएंगे तो उसमें आप देखेंगे कि जो है एक्टिविटी वो काफ़ी कम हो जाएगी, लाइट मॉडरेट तक की एक्टिविटी रहेगी। लेकिन हाँ, ये थंडरस्टॉर्म है या लाइटनिंग है वो तीन तारीख में भी रहेगी। और दो तारीख को जैसे मैंने बोला कि भारी वर्षा के साथ साथ जो है जो थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी वो भी पूरे प्रदेश में जो है कुछ जगहों में वो देखने को मिलेगी। और इसके साथ साथ जो उसके दौरान लाइटनिंग है या फिर हेल की एक्टिविटी वो भी देखने को मिलेंगी कुछ जगहों में। तो दो तारीख को जो एक्टिविटी का वो पीक रहेगा, तो कहीं ना कहीं लोगों को जो है एहतियात बरतना चाहिए। और जो आवागमन है उच्च हिमालयी क्षेत्रों में है या जो तीन हज़ार मीटर या ढाई हज़ार मीटर से ऊपर के जो क्षेत्र है तो वहाँ पे भी थोड़ी दिक्कतें होंगी, क्योंकि जो मार्ग है वो अवरुद्ध होंगे कहीं ना कहीं जो बर्फ़बारी की वजह से। और इसी तरह जो जो हेल स्टॉर्म है उसकी वजह से भी जो और जगह में बात करें डिस्ट्रिक्ट्स में, तो उसमें उसमें भी जो है कहीं ना कहीं उससे लोगों को अपनी सुरक्षा करनी चाहिए जब ऐसी एक्टिविटी चल रही हो। तीन तारीख से एक्टिविटी जैसे मैं बोला वो कम हो जाएगी। तो अगर मैं वार्निंग की बात करूं तो येलो वार्निंग हमने जो है एक तारीख को रखी है और दो तारीख में जो वार्निंग है उसको ऑरेंज किया गया है और तीन तारीख में भी वापस जो वार्निंग को थोड़ा कम किया गया है, येलो वार्निंग में उसको रखा गया है। तो ये तीन दिन इंपॉर्टेंट है। चार तारीख से फिर मौसम साफ हो जाएगा। तो यही मैं अभी कहना चाहूँगा। नमस्कार।